हम लोगोंने पूसा संस्थान में भी सर्दा खर्बुजे की विए प्रजाति विक्सित की है, पूसा सर्दा के नाम से ये करीब एक कीलो का फल होता है, बाहर से बिल्कुल पिला रंका होता है, और ये थोरा सा स्राइटली ओभल लेकिन गोल होता है, और इसमें एक पधे पे दो से तीन फल लग सकते हैं, अभी हाल में हमने एक इसकी और उन्नत किस मिक्सित की है, जिसे हम पूसा सुनहरी के नाम से जानते हैं, और सुनहरी नाम इसलिए दिया गया है कि इसका जो गूदा है, वो भी नारंगी रंका होगा, यानि ओपर जो खर्बुजे का फल होगा, वो भी पीले रंका होगा, अर अंदर का गूदाज होगा, वो भी नारंगी रंका होगा, इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है कि जैसे आम खर्बुजाज होता है, जब पक जाता है या जब तयार हो जाता है, तो वो अपनी बेल से बिलकुल खुद ही अलग हो जाता है, जिस कारण उसकी सेलफ लाइफ कम होती है यह जो सरदा खरबुजी हैं यह नच्योर होने के बाद भी बेल से अलग नहीं होते हैं और इसको आप मार्केट में 15 दिन 20 दिन 25 दिन तक भी यह रह सकता है इसमें कोई खराबी नहीं आती है अब जो उत्तर भारतिय मैदानी इलाके किसान हैं जो इसकी खेती अभी करना चाहते हैं या तो आप पलिथिन के छोटी सी जोपरी बना लें जो प्लास्टिक की पाइप ले और उसके वोपर पलिथिन डाल दें और उसके अंदर अभी हम इसकी नरसरी तियार कर सकते हैं जिसके लिए आप 10 से 15 संचिमीटर की जो छ जो पलिथिन का जो आपने जोपरी बना उसके अंदर इसकी नरसरी तियार कर लें और फिर जो ही पाला की समस्याग संभावना खत्म होती है फरवरी के प्रथन सत्ता में आप इसको खुले खेत में लगा सकते हैं या अगर आपके पास नेट हाउस या पालि हाउस है तो उस हाँ एक चीज आपको ध्यान रखना कि जब हम इसको पालि हाउस या नेट हाउस में लगाते हैं इसमें परागन का काम करना होता है क्योंकि खुले खेतों में तो मदमक्या करती है और जब 40-50 दिन के बाद इसमें हमको परागन का काम खुद से करना होता है यह जुए लोग झाल झाल